स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन सिंह एक बार फिर से आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ फार्मासिस्ट एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। और इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग पूरी एक श्रृंखला करेंगे। दरअसल ये टॉपिक क्या पूरी एक श्रृंखला होगी इंपॉर्टेंट टॉपिक की, और पूरा एक सब्जेक्ट रहेगा आपका pharmaceutics first. Pharmaceutics first subject के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं या जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी चैप्टर्स के महत्वपूर्ण टॉपिक्स को जो है इसमें कवर किया जाएगा और जो है इसके पूरी एक सीरीज़ जो है आप लोगों के लिए लाई जाएगी। लगभग 20-20 क्वेश्चन से हम लोग सीरीज लाएंगे, किसी में 20 क्वेश्चंस होंगे, किसी में हो सकता है 25 क्वेश्चंस भी हों, और आपका 10 दिन में जो है कवर करने का टारगेट रखा गया है। 10 दिन में आपका ये जो है कवर किया जाएगा, ठीक है। और ज़रूरत पड़ी तो 30 क्वेश्चन भी करेंगे हम लोग, ठीक है। तो ऐसी कोई बात नहीं है। और इसमें जो आपका अभी sbi pharmacist का एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है जो 23 मई को होना है अभी, और देखते हैं वो कब कंडक्ट हो पाता है। चूँकि इस समय कोविड चलने की वजह से हो सकता है ये आपका पोस्टपोन भी हो जाए, लेकिन अब आपके पास टाइम बहुत ही अच्छा है, आप लोग तैयारी पे अपना जो है कंसंट्रेट करिए। और शुरू करेंगे हम अपना आज का सेशन। और लगभग इसमें 200 क्वेश्चन होंगे दोस्तों। ये जो आपका pharmaceutics फर्स्ट का पेपर मैं आपको करवाने जा रहा हूँ, इसमें 200 क्वेश्चन होंगे। और इसको जो है आप अगर पूरा कंप्लीट ये सीरीज़ देखते हैं तो आपको इसके अलावा फार्मासिस्ट के एग्ज़ाम के लिए मेरे हिसाब से दूसरा कहीं भी किसी भी तरीके से पढ़ने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो शुरू करेंगे हम अपना आज का सेशन। और हमारा देखिए जो पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है। और दोस्तों एक बात और आप लोग समझ लीजिए कि बुक्स के चक्कर में मत पड़िए, चूँकि बुक्स जो है अगर आप बुक्स से पढ़ेंगे और तो आप फिर कन्फ्यूज़न की स्थिति में चले जाएंगे, क्योंकि बुक्स में जो है बहुत सारी मिसप्रिंटिंग होती है और मिसप्रिंटिंग की वजह से मुझे खुद कई बार बहुत कन्फ्यूज़न हुआ है। तो इस वजह से जो है मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि बुक के चक्कर में मत पड़िए, जितना भी आपको ऑनलाइन मिल रहा है आप केवल उसी पे फोकस करिए, बाकी जो आपके पास स्टडी मटेरियल है उस पर फोकस करिए, ठीक है। चूँकि बुक्स में बहुत मिसप्रिंटिंग होती है, आपको अच्छा कंटेंट केवल और केवल थ्योरेटिकल बुक्स में ही मिलेगा, जो भी आप पढ़ते थे अपने फार्मेसी के टाइम पे या जो आप पढ़ रहे हैं फार्मेसी के टाइम पे। अगर आपके पास वो बुक्स हैं तो आप वो प्रेफर करिए। मेरे हिसाब से आप जो है कंपटीशन के लिए कोई भी बुक मत लीजिए। क्वेश्चंस जो हैं वो आपको हम लोग प्रोवाइड करवाते रहेंगे, बहुत सारे ढेर सारे क्वेश्चंस जो है आपको मिल जाएंगे ऑनलाइन। आप क्वेश्चंस पे फोकस करिए, बाकी बुक्स की पे आप बिल्कुल फोकस मत करिएगा, क्योंकि बुक्स में लॉट्स ऑफ एरर और मिसप्रिंटिंग एरर इतनी ज़्यादा है कि आपको कितना भी अच्छा आता हो आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाएं, ठीक है। तो जो कि जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो स्टार्ट होता है जाकर के which one of these is not a unit dosage form. आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा एक यूनिट डोजेस फॉर्म नहीं। यूनिट का मतलब होता है ऐसा डोजेस फॉर्म जिसको सिंगल, जो केवल एक बार के लिए ही बनाया जाता है कि आप एक बार उसको खा लीजिए और बस उसके बाद दोबारा उसको मतलब आधा करके नहीं खाना होता है, ठीक है। तो एक तरीके से सिंगल वन टाइम यूज़ के लिए जो dosage form one time use के लिए बनता है उसको कह देते हैं यूनिट डोजेस फॉर्म। और इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे टैबलेट है, कैप्सूल है, ठीक है, सपोजिटरीज वगैरह भी आपकी आती है, तो ये सब या पैलेट्स वगैरह होते हैं, तो ये सब आपके जो है यूनिट डोजेस फॉर्म हैं। तो अब आप लोग इसमें देख करके समझ गए होंगे कि इनमें से कौन सा एक यूनिट डोजेस फॉर्म नहीं है। मैंने आपको ऑप्शन ऐसे ही बता दिए हैं, सपोजिटरीज है, टैबलेट्स है, पैलेट्स हैं या पाउडर्स हैं। तो the right answer is powder. देखिए पाउडर इसलिए राइट आंसर है क्योंकि कभी भी आप देखिए पाउडर को अगर आप पैक्ड लेते हैं, यानी किसी पैकेट में अगर पाउडर आ रहा है तो वो एक फिक्स्ड अमाउंट में होगा, लेकिन अगर आप पाउडर्स को बल्क के रूप में देखते हैं, चूँकि मोस्टली पाउडर्स बल्क के फॉर्म में मिलता है, अगर आपको कोई एक डिब्बा दे दिया जाए और उस डिब्बे में सपोज दैट आपने प्रोटीन पाउडर लिया, तो आपसे कह दिया जाए कि वन टेबल स्पून या वन टी स्पून डेली आपको लेना है, तो जब भी आप टी स्पून लेंगे तो उस टी स्पून को आप मेज़र नहीं कर पाएंगे, आप मोटा मोटा आंकड़ा लगाएंगे कि हाँ एक चम्मच हमने ले लिया, लेकिन exact one gram, two gram, three gram क्या एग्जैक्ट डोज जा रहा है ये आप कभी भी जो है निर्धारित नहीं कर पाएंगे, और इसी वजह से पाउडर जो है आपका यूनिट डोजेस फॉर्म में नहीं आता है। बाकी आपकी जो टैबलेट है उसको आप जानते हैं कि हाँ एक टैबलेट ढाई सौ एम जी की है, तो उस टैबलेट में ढाई सौ एम जी ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से सपोजिटरीज भी होती है, इसी तरीके से कैप्सूल भी होता है, इसी तरीके से पैलेट्स होता है, लेकिन पाउडर्स में जो है ये बात लागू नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर दो पे चलेंगे, मोनोफेसिक लिक्विड्स आर. देखिए जो मोनोफेसिक लिक्विड्स होते हैं वो क्या होते हैं, तो monophasic liquids are colloidal solution, suspension, emulsion या नन ऑफ द अबव. देखिए the right answer is colloidal solution. Monophasic liquids जो होते हैं वो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि जो आपका सस्पेंशन और इमल्सन है ये बाईफेसिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में जो है आता है, ठीक है। चूँकि बाईफेसिक लिक्विड डोजेस फॉर्म इसमें दो फेज़ होते हैं, एक आपका आएगा जाकर के ऑयली फेज़ होगा, एक वाटर फेज़ होगा, ठीक है। तो ऑयल और वाटर को जब हम लोग मिलाते हैं तो ये लॉन्ग टाइम के लिए जो है आपस में मिक्स नहीं रह सकते हैं, इसीलिए हम लोग इसमें एक जो है इमल्सीफायर एजेंट का इस्तेमाल करते हैं जो कि इसको एक लंबे समय तक जो है स्टेबल बनाए रखता है, ठीक है। तो जो मोनोफेसिक लिक्विड्स होते हैं वो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं। किस तरीके के सॉल्यूशन होते हैं? कोलाइडल सॉल्यूशन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, च्यवनप्राश इज. देखिए ये तो आप सभी लोग जानते हो कि च्यवनप्राश किस तरीके का प्रिपरेशन होता है, सॉलिड डोजेस फॉर्म होगा या सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म होगा या लिक्विड डोजेस फॉर्म होगा या नन ऑफ द अबव, यानी इनमें से कोई नहीं। तो the right answer is semi solid dosage form. Chyawanprash is a semi solid dosage form. Question number four पे चलेंगे, application dosage form is meant for. देखिए एक डोजेस फॉर्म का रूप होता है एप्लीकेशन उसको कहते हैं, मतलब एप्लीकेशन उसका नाम ही है। एप्लीकेशन का इस्तेमाल किस किस लिए किया जाता है या कैसे करेंगे, तो parenteral administration, oral parent oral administration, इस पेरेंट्रल को आप कट कर दीजिए, यानी parenteral administration, oral administration, topical administration या ऑप्थेल्मिक एडमिनिस्ट्रेशन। अब इनका मतलब समझ लीजिए, पेरेंट्रल का मतलब हो गया जाकर के इंजेक्शन के द्वारा, I V I M S C.
ठीक है। ओरल का मतलब हो गया जाकर के बाई माउथ, यानी ओरल कैविटी से। टॉपिकल का मतलब हो गया स्किन पे आप उसको अप्लाई कर देंगे, ओवर द स्किन. और जो ऑप्थेल्मिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो ऑप्थेल्मिक का मतलब हो गया जाकर के आँखों पे जो है आप इसको अप्लाई करेंगे। और आँखों का एक जो वर्ड होता है वो होता है आपका ऑप्टिक। ऑप्टिक जो वर्ड होता है ये भी सेंस देता है जाकर के आँखों का। ऑप्टिक वर्ड जो है आँखों का सेंस देता है। और साथ ही साथ ऑप्थेल्मिक, ऑप्थेल्मिक भी आपको आँखों का जो है सेंस देगा और ऑप्टिक भी जो है आपको आँखों का सेंस देगा, क्योंकि ऑप्टिक नर्व आपने सुनी होगी, तो ऑप्टिक नर्व में ओपीटी ले लिया और ऑप्थेल्मिक का ओपीटी ले लिया, तो ये दोनों ओपीटी जो है, ओपीटी जो है आपको सेंस ही देगा जाकर के किसका, आँखों का। तो ऑप्थेल्मिक आँखों के लिए और ऑप्टिक भी आँखों के लिए। तो इसका जो एप्लीकेशन डोजेस फॉर्म है इसको कहाँ इस्तेमाल किया जाएगा, किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, तो टॉपिकल एडमिनिस्ट्रेशन इसको हम लोग ओवर द स्किन इस्तेमाल करेंगे जा करके, ओवर द स्किन. और स्किन के बारे में बता दें कि जो बॉडी का जो आपका सबसे बड़ा ऑर्गन माना जाता है, ठीक है, ओवरऑल बॉडी का, ठीक है, तो वो स्किन है, ठीक है, लार्जेस्ट ऑर्गन अगर बात की जाए तो स्किन जो है आपका सबसे बड़ा ऑर्गन माना जाता है पूरी बॉडी में, ठीक है। और इंटरनली अगर बात कर ली जाए तो लीवर आ जाएगा, क्योंकि लीवर आपकी ग्लैंड होती है, ठीक है, जो लीवर है वो आपका ग्लैंड होता है। और अगर फिर आपसे इंडोक्राइन या एक्सोक्राइन में बात कर ली जाती है तो फिर आपका जो है थायराइड ग्लैंड आ जाएगा जाके, ठीक है। तो ये हो गया जाकर के आपका question number four. Question number five पे चलेंगे, कोलाइडियंस यूजली कंटेंस, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कोलाइडियंस जो है ये क्या कंटेंस करता है, नाइट्रोसेलुलोज, सेलुलोज, मिथाइल सेलुलोज या कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज। तो the right answer is nitrocellulose. जो कोलाइडियंस है वो कंटेन करेगा, रखेगा, या जो इसके पास होता है केमिकल प्रॉपर्टी वो होता है नाइट्रोसेलुलोज। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलेंगे, propylene glycol is used in ear drop as. देखिए ईयर ड्रॉप जो आँखों सॉरी जो कान का जो आपका ड्रॉप होता है, ईयर ड्रॉप की बात हो रही, ईयर ड्रॉप जो कान में डालने वाला ड्रॉप होता है उसमें प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है, प्रिजर्वेटिव की तरह, यानी प्रिजर्व करेगा एक तरीके से, माइक्रोबियल जो ग्रोथ है उसको रोकेगा जा करके, या सॉल्वेंट की तरह इस्तेमाल होगा, या एडिटिव की तरह इस्तेमाल होगा, या नन ऑफ द एबव की तरह इस्तेमाल होगा। एडिटिव का मतलब होता है टू इंक्रीज द बल्क, या जो आपका इफेक्ट है मेडिसिन का वो बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है एडिटिव, ठीक है। और सॉल्वेंट का मतलब हो गया जाकर के, देखिए सॉल्वेंट और सॉल्यूट दो चीज़ें होती हैं। सॉल्यूट जो होता है वो आपका स्मॉल अमाउंट में होता है और सॉल्वेंट जो है वो आपका लार्ज अमाउंट में होता है, और सॉल्वेंट में ही डिजॉल्व किया जाता है आपका सॉल्यूट। सॉल्यूट जो है वो डिजॉल्व होता है जाकर के आपका सॉल्वेंट में, ठीक है। तो सॉल्वेंट ज़्यादा अमाउंट में होता है। अब इसी तरीके से अगर देखा जाए तो जो प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल है वो सॉल्वेंट की तरह इस्तेमाल किया जाएगा। किसकी तरह? सॉल्वेंट की तरह, क्योंकि जो भी मेडिसिन हम लोग ईयर ड्रॉप में डालेंगे, सपोज दैट कोई कॉर्टिकोस्टेरॉइड अगर डालते हैं या कोई एंटीबायोटिक्स अगर हम लोग डालते हैं, सपोज दैट जेंटामाइसिन, अगर जेंटामाइसिन को हमको डिज़ोल्व करना है सब, ठीक है, तो उसको किस में डिज़ोल्व करेंगे, उसको डिज़ोल्व कर देंगे जाकर के प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल में, ठीक है। तो जा कर के वो जो है हमारा टेन एम एल या फाइव एम एल जो भी हम लोग जिस अमाउंट में देना चाहें उस अमाउंट में दे सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया जाकर के propylene glycol is used in ear drop. Ear drop में प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल होता है किसकी तरह, सॉल्वेंट की तरह, ठीक है। फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Lozenges are solid dosage form. जो लोजेंजेस होता है ये सॉलिड डोजेस फॉर्म होता है, ठीक है। और इंटेंडेड फॉर, ये किस लिए बनाया जाता है, अब आप लोग देखिएगा, lozenges are solid dosage form, lozenges जो होते हैं सॉलिड डोजेस फॉर्म होता है और साथ ही साथ यूनिट भी होता है, क्योंकि एक लोजेंजेस का मतलब एक टॉफ़ी, ठीक है। तो ये किस तरीके के एक्शन के लिए बनाया जाता है, फास्टर एक्शन के लिए, स्लो डिजोल्यूशन के लिए, स्लो डिसइंटीग्रेशन के लिए या नन ऑफ द अबव। तो the right answer is slow dissolution. जब भी आप लोजेंजेस खाते हैं तो ये लोजेंजेस क्या होता है, धीरे धीरे डिजॉल्व होता है जाकर के, डिजॉल्व होता है जाकर के धीरे धीरे मुँह के अंदर, चूँकि ये एक टॉफ़ी की तरह होता है, कंपट की तरह, तो ये धीरे धीरे जो है डिजॉल्व होगा। तो इसका जो काम होता है वो स्लो डिजोल्यूशन के लिए होता है। तो lozenges are solid dosage form intended for slow dissolution. फिर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर एट, यानी अ प्रो ड्रग इज आ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। A pro drug is a, pro drug क्या होता है, फार्माकोलॉजिकली इनएक्टिव डेरिवेटिव या मेडिसिनली एक्टिव या इनर्ट सब्सटेंस या नन ऑफ द अबव। तो देखिए फार्माकोलॉजिकली इनएक्टिव डेरिवेटिव, जो प्रोड्रग होता है वो आपका होता है फार्माकोलॉजिकली इनएक्टिव डेरिवेटिव, ठीक है। फिर बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, nine number of question, implants are designed for. देखिए जो इम्प्लांट्स होते हैं वो किस लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, किस लिए बनाए जाते हैं, प्रोलॉन्ग्ड एक्शन के लिए, फास्ट एक्शन के लिए, इंक्रीज्ड इफिकेसी के लिए या नन ऑफ द अबव। तो the right answer is prolonged action. जो इम्प्लांट्स होते हैं वो लंबे समय के एक्शन के लिए जो है डिज़ाइन किए जाते हैं, बनाए जाते हैं। और इसको याद करने की जो विधि मैंने बताई है आपको कि इम्प्लांट्स को अगर आप लिखेंगे तो इस तरीके से लिखेंगे, देखिए इम्प्लांट्स, इम्प्लांट्स इस तरीके से इम्प्लांट्स लिखा। अब इम्प्लांट से इम हटा दीजिए, बचेगा क्या, प्लांट्स, प्लांट्स। और जो प्लांट्स होता है ये आपका सेंस देता है किसी भी फैक्ट्री का, किसी भी फैक्ट्री का जो सेंस है वो मिलता है प्लांट से। नहीं बोलते हैं कि वहाँ पे प्लांट लग रहा है, तो प्लांट किस लिए लगाया जाता है, क्या दो दिन के लिए प्लांट लगाया जाता है? प्लांट लगाया जाता है लंबे समय के लिए, सालों साल चले। तो इसी तरीके से आप लोग याद कर लीजिए कि जो इम्प्लांट्स होता है वो डिज़ाइन किया जाता है किस लिए, प्रोलॉन्ग एक्शन के लिए, जो लंबे समय तक जो है काम करे। क्वेश्चन नंबर टेन पे चलेंगे। In a wire deposit system the standard unit for weighing is. A wire deposit system, a wire deposit system में जो स्टैंडर्ड यूनिट होती है वेट की, तो वो क्या होगी, ग्राम होगी, ग्रेन होगी, या आपका ड्रैकम होगा या पाउंड होगा, ठीक है। तो the right answer is avoirdupois system में जो स्टैंडर्ड यूनिट होगी जाकर के वो पाउंड होगी जाकर के, क्या होगी जाकर के, पाउंड। और पाउंड हमें कैसे याद करना है, यहाँ पे ड्यूपोसिस है, ड्यूपोसिस, तो ड्यूपोसिस से हमने पी ले लिया और यहाँ पाउंड से हमने पी ले लिया। अब ये पाउंड पाउंड हो गया मैचिंग मैचिंग, इसलिए हम लोगों ने याद कर लिया कि ये ड्यूपोसिस जहाँ मिल जाएगा वहाँ से पी ले लेंगे और पाउंड से पी ले लेंगे। तो अवायर डिपोसिस सिस्टम में जो स्टैंडर्ड यूनिट हो गया वेट का वो हो गया पाउंड। फिर बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, ठीक है। और जो भी आपका सजेशन है वो आप लोग दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 पे चलेंगे। In apothecaries the standard unit for weight. देखिए जो एपोथिकैरीज भी एक जो है आपका मेज़रमेंट करने का एक तरीका होता है, तो एपोथिकैरीज सिस्टम में किस जो स्टैंडर्ड यूनिट होता है वेट का वो क्या होगा? एपोथिकैरीज में स्टैंडर्ड यूनिट जो होता है वेट का वो क्या होगा? ड्रैकम होगा, ग्रेन होगा, पाउंड होगा या स्क्रूपल होगा, ठीक है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको राइट ऑप्शन पे टिक करना है। The right answer is grain, grain होगा जाकर के। इसको कैसे याद करेंगे? यहाँ पे हम लोगों ने लिखा एपोथिकैरीज, एपोथिकैरीज, ठीक है, एपोथिकैरीज लिख लिया और यहाँ पे लिख लिया ग्रेन, क्या लिख लिया? ग्रेन। अब देखिए एपोथिकैरीज में से आगे का ये एपोथ हटा दीजिए, कैरीज से आर ले लीजिए, क्या ले लिया? आर ले लिया। और ग्रेन से भी हम लोगों ने सब कुछ हटा दिया, केवल आर ले लिया। तो यहाँ से आर और यहाँ से आर, दोनों आर आर मैचिंग मैचिंग, और इस तरीके से हम लोग याद कर लेंगे। एपोथिकैरीज का आर, देखिए ये एपोथिकैरीज का आर और ग्रेन का आर, और ये दोनों मिलकर के जो है आप लोग कोरिलेट करके इसको याद कर लीजिएगा कि एपोथिकैरीज सिस्टम में जो स्टैंडर्ड यूनिट होता है वेट का वो होता है ग्रेन, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 12 पे चलेंगे। International system of units include. देखिए जो इंटरनेशनल सिस्टम होता है उसकी यूनिट क्या होती है? एसआई, जो एसआई यूनिट होती है उसमें क्या होगा जाकर के international system of units, SI पद्धति में क्या होगा? Metric system, avoirdupois system, apothecary system या नन ऑफ द अबव, किस सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं? तो the right answer is metric system. तो international system of units includes, उसमें क्या इंक्लूड किया जाता है? मीट्रिक सिस्टम को। फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। The standard unit of capacity measurement in empirical system is. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और देखिए इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं दोस्तों जो बुक्स में आपको मिसप्रिंट मिलेंगे, ठीक है, और इसी की वजह से कभी-कभी आंसर आपको गलत बता दिया जाता है, ठीक है। तो अब इसका देखते हैं हम लोग, the standard unit of capacity measurement in empirical system. The standard unit of capacity, जो कैपेसिटी की स्टैंडर्ड यूनिट है, ठीक है, एम्पिरिकल सिस्टम है, वो क्या है? मिलीलीटर होगी, गैलन होगी, आउंस होगी या मिनिम होगी? तो the right answer is gallon. Gallon is the standard unit of capacity measurement in imperial सिस्टम। इंपीरियल सिस्टम में यहाँ से आपने लिख लिया, देखिए यहाँ से आपने लिख लिया इंपीरियल, क्या लिख लिया? इंपीरियल, और यहाँ से आपने लिख लिया गैलन, ठीक है, क्या लिख लिया? गैलन। इंपीरियल में सब छोड़ दीजिए, लास्ट में चलिए, ये यल है, यहाँ से यल ले लिया और यहाँ पे डबल यल है, तो ये डबल यल और एक यल यानी ट्रिपल यल, यानी ये ज़्यादा मजबूत दावेदारी कर रहा है गैलन। तो इस तरीके से आप लोग याद कर लीजिए कि इंपीरियल सिस्टम में जो मेजरमेंट, मेजरमेंट करते हैं कैपेसिटी का, उसकी स्टैंडर्ड यूनिट क्या होगी, तो वो होगी गैलन। क्वेश्चन नंबर 14 पे चलेंगे। 1 पाउंड एपोथिकैरी इज इक्विवेलेंट टू, देखिए 1 पाउंड, एक पाउंड जो है एपोथिकैरीज में किसके बराबर होता है, किसके जो है इक्विवेलेंट होगा। ग्रेन्स की अगर बात की जाए तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, 7000 ग्रेन, 6375 ग्रेन, 5760 ग्रेन या 480 ग्रेन। तो the right answer is 5760 grains. और इस क्वेश्चन को एक बार, इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट हो रहा है, ठीक है, इसका मुझे एग्जैक्ट आंसर जो है थोड़ा मिल नहीं पाया था, इसको आप लोग चेक कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 15 पे चलेंगे। 1 ग्रेन इज इक्विवेलेंट टू, ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में आया हुआ भी क्वेश्चन है। 1 ग्रेन जो होता है वो किसके बराबर होता है, 100 मिलीग्राम के, 64.78 मिलीग्राम के, 50 मिलीग्राम के या नन ऑफ द अबव। तो the right answer is 64.78 milligram. One grain, one grain is equal to 1 grain जो होता है, 1 ग्रेन वो 64.78 मिलीग्राम के बराबर होगा। क्वेश्चन नंबर 16 पे चलेंगे। 1 किलोग्राम इज इक्विवेलेंट टू, बहुत ही अच्छा question, very nice question. 1 kilogram, एक किलो, एक किलोग्राम जो है किस, कितने के बराबर होगा, 2.5 पाउंड, 3.3 पाउंड या 2.2 पाउंड या नन ऑफ द अबव। तो the right answer is 2.20 pound, ठीक है। पाउंड किस में होता है, अवायर डिपोजिट सिस्टम में जो स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ वेट होता है वो पाउंड होता है। तो इसमें देखिए ब्रैकेट में बल्कि ए वी ओ आई लिखा है, जिसका मतलब होता है अवायर, अवायर डिपोजिट सिस्टम। तो 1 kilogram is equivalent to 2.20 pound. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। 1 ड्रॉप इज इक्विवेलेंट टू, देखिए एक ड्रॉप जो होता है वो किसके बराबर होता है, पॉइंट जीरो सिक्स एम एल के, वन एम एल के, पॉइंट थ्री एम एल के या पॉइंट फाइव एम एल के। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ, पहले आप उसको सॉल्व करिए। है क्या कि आपसे अगर पूछा जाए कि वन एम एल, एक एम एल में कितने ड्रॉप होंगे, तो आप बताएंगे 20 ड्रॉप। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले इसको याद कर लीजिए, ठीक है, कि वन एम एल में कितने ड्रॉप होंगे। बहुत बार आया यूपी एन एच एम के पेपर में, 3-4 बार आ चुका है। फिर आपसे यहाँ से पूछ लिया जाए कि 1 ड्रॉप इज इक्वल टू कितने एम एल, तो उल्टा कर दीजिए, यहाँ पे कर दीजिए 20 को, ठीक है। 1 ड्रॉप, ये ड्रॉप है तो ये 20 ड्रॉप बराबर एक एम एल, तो एक ड्रॉप बराबर एक बटे बीस एम एल। अब क्या है कि बी एक में जो है 20 का भाग तो जाएगा नहीं, तो यहाँ पे आप दशमलव लगाइए और यहाँ पे जीरो बढ़ाइए, तो ये दशमलव आपका लग गया और ये जो है आपका जीरो बढ़ गया। अब 10 में भी 20 का भाग नहीं जाएगा, तो यहाँ फिर से एक जीरो बढ़ाइए, फिर यहाँ पे जो है एक जीरो बढ़ा दिया, अब ये 100 हो गया और ऊपर दशमलव जीरो हो गया। अब 20 पंचे 100, अब हमने 20 से जो है भाग दे दिया सौ में, तो वो आ गया दशमलव जीरो पाँच। तो यानी आया क्या दशमलव जीरो पाँच, यानी one drop is equal to point zero five M L, ठीक है, क्या आ जाएगा एम एल। अब यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन, यहाँ पे point zero six M L, one M L, point three M L या पॉइंट फाइव एम एल। तो अब इसमें से कौन सा सही हो जाएगा, इसमें सही होगा नियर अबाउट वाला पॉइंट जीरो सिक्स एम एल। देखिए अगर पॉइंट जीरो फाइव नहीं मिल रहा है तो आपको एग्जैक्ट नहीं मिलता है तो आप नियर अबाउट पे टिक करेंगे, और नियर अबाउट है आपका पॉइंट जीरो सिक्स एम एल, ठीक है। लेकिन गलती हो सकती है, हो सकता है आप पॉइंट फाइव एम एल पे टिक कर दें, लेकिन पॉइंट फाइव एम एल ज़्यादा होता है पॉइंट जीरो फाइव से, ठीक है ना। तो one drop is equivalent to इस क्वेश्चन के ऑप्शन के हिसाब से आ जाएगा पॉइंट जीरो सिक्स एम एल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन पे चलेंगे हम लोग। One percent weight per weight dextrose means, देखिए one percent weight per weight dextrose का मतलब क्या हो गया जा करके, तो weight one percent weight per weight. सबसे पहली जो बात फोकस करने वाली है वो ये है कि यहाँ पे लिखा है आपका वेट पर वेट, ठीक है। तो क्या होगा, one gram dextrose in hundred grams of product, one gram dextrose in hundred M L of product, या one mole in hundred M L of product, या नन ऑफ द एबव. तो the right answer is one gram dextrose in hundred gram of product, यानी एक ग्राम डेक्सट्रोज पाया जाएगा हंड्रेड ग्राम प्रोडक्ट में। अगर हंड्रेड ग्राम प्रोडक्ट है तो उसमें एक ग्राम डेक्सट्रोज होगा, ठीक है। लेकिन नीचे वाले में देखिए माइनर अंतर है, बहुत ही कम जो है, बहुत ही छोटा सा अंतर है। इसमें लिखा है एक ग्राम डेक्सट्रोज पाया जाएगा हंड्रेड एम एल ऑफ प्रोडक्ट। देखिए अंतर कहाँ पे आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे एम एल लिखा है, यहाँ पे चेंज हो गया, लेकिन यहाँ पे अभी भी ग्राम लिखा है, ठीक है। और अब ऊपर देखिए आप लोग, यहाँ पे जो यूनिट का क्या दिया गया, वेट पर वेट, यानी वेट की बात हो रही है आपसे। अगर वॉल्यूम की बात यहाँ पे हो जाती तो ये जो है सही हो जाता हंड्रेड एम एल वाला, लेकिन यहाँ पे क्या है, वेट पर वेट की बात है, तो वेट यहाँ पे क्या है, ग्राम, ग्राम किसको शो करेगा, वेट को शो करेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा वेट है तो ये भी जो है आपका ग्राम को शो करेगा जा करके, ठीक है। और चूंकि यूनिट की बात हो रही ना, तो वेट जो है, वेट की यूनिट क्या होती है, ग्राम होती है या मिलीग्राम होती है। यहाँ पे ग्राम दिया गया तो ग्राम ही हम लोग जो है लेंगे। अगर यहाँ पे वॉल्यूम होता तो वॉल्यूम की यूनिट क्या होती है, एम एल हो जाता अभी आपका, ठीक है। फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइनटी, नाइनटीन की तरफ। A tumbler full is equivalent to, देखिए एक टम्बलर फुल जो है कितने के बराबर होता है, a tumbler full is equivalent to two hundred M L, two hundred forty M L और एट फ्लूइड आउंस, या two hundred forty M L और टेन फ्लूइड आउंस, या टू हंड्रेड फिफ्टी एम एल और एट फ्लूइड आउंस। तो the right answer is two hundred forty M L और एट फ्लूइड आउंस। देखिए इसमें एक जो क्वेश्चन जानने लायक है और बहुत इंपॉर्टेंट है कि one fluid ounce is equal to how much a how many M L, ठीक है, कितने एम एल बराबर होता है वन फ्लूइड आउंस। तो one fluid ounce is equal to thirty एम एल, तीस एम एल के बराबर होता है, ठीक है। अगर एक फ्लूइड आउंस जो है तीस एम एल के बराबर होगा तो आठ फ्लूइड आउंस कितना हो जाएगा, आठ त्रिक चौबीस यानी दो सौ चालीस एम एल। तो यानी ये हमारा क्वेश्चन का आंसर ठीक है, टू हंड्रेड फोर्टी एम एल या एट फ्लूइड आउंस। बाकी देखिए किसी में जो है फ्लूइड आउंस को अगर कैलकुलेट करेंगे तो एम एल में नहीं आएगा और एम एल को कैलकुलेट करेंगे तो फ्लूइड आउंस में नहीं आएगा। ट्वेंटी नंबर ऑफ क्वेश्चन पे चलेंगे, which are of these is standard unit for capacity in international system. किसी भी इंटरनेशनल सिस्टम में, अब किसी इंटरनेशनल सिस्टम की बात हो रही है तो किसी का मतलब ये किसी भी वर्ड सुटेबल नहीं है। इंटरनेशनल सिस्टम में जो स्टैंडर्ड यूनिट है कैपेसिटी की वो क्या है, कैपेसिटी की जो है स्टैंडर्ड यूनिट क्या है इंटरनेशनल सिस्टम में, मिलीलीटर होगा, एमएल, लीटर होगा, आउंस होगा या मिनिमम होगा। तो the right answer is litre. Litre is the standard unit for capacity in international system. Litre will be the right answer, ठीक है, लीटर जो है आपका सही आंसर होगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के ट्वेंटी क्वेश्चंस। आई होप कि आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें और अपनी फार्मासिस्ट की तैयारी को मजबूत बनाएं हमारे साथ जुड़ करके। और इसी तरीके से हम आपको सारी जो है अपडेट्स देते हैं और सारे क्वेश्चन पेपर करवाते हैं। Thanks for watching the video, thank you so much.